तो व्हाद संव वर्डृटूर्ष में बात करेंगे, एक पौर्ट्फोलियो बनाने के बारे में तो अगर आप आज एक पौर्ट्फोलियो शुरू कर रहे हो चीजें खोड़ी अलगत तरीके से करनी पड़ेंगी दूसरा इंडिया का जो taxation law है वो हमारे portfolio में हम क्या करते हैं उसको affect करता है तो मैं हमेशा बोलता हूँ book profit करो और dump में buy करो profit book करो dump में buy करो उसमें भी थोड़ा सा हमें change करना पड़ेगा क्योंकि जितनी बार आप profit book करोगे जितना जादा आप trade करोगे उतना आपका trading capital कम होता जाएगा और आपको हर trade पे tax लगता रहेगा tax से अपने को कोई problem नहीं है मतलब of course tax बहुत जादा है but मेरे कहने का मतलब यह है कि tax देने में कोई issue नहीं है अगर इंडिया ने उसको law बनाया है तो पर उसको भी एक तरीके से हम यहाँ पे portfolio को अगर manage करें तो we can delay that to the point जब हमारे returns अच्छे हैं जहाँ पे it makes sense to give a lot of tax जहाँ पे अपने को ज़्यादा चुबेगा नहीं हमारे portfolio को वो नहीं चुबेगा इसलिए हमारे portfolio को बहुत ही अलग तरीके से हमें यहाँ पे navigate करना होगा तो वो हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में तो चलिए चलते हैं मैं आपको screen share करता हूँ और आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आप क्या कर सकते हो now guys एक important चीज यह है इसमें कि मैं यहाँ पे telegram पे regular updates आपको देता हूँ तो telegram जरूर join करें अगर आपने अभी तक join नहीं किया है क्योंकि telegram पे आपको बहुत सारी नई चीज़ें देखने को मिल जाएंगी दिन भर के updates और बहुत कुछ और सब मिल जाएगा link आपको description और comment दोने जगा पे मिल जाएगा तो चलिए बात करते हैं portfolio के बारे में and portfolio में किस तरह का approach होना चाहिए तो पहली बात guys यहां पे अगर हम अगर अभी में market देख लो तो अभी तो market लाल चल रही है यहां पे बहुत जादा important हो जाएगा guys हमें long term या medium to long term जो है हम portfolio में maximum जो holdings है हमारी hold करे and उनको hold करते हुए यहां पे उन पे profit जादा बनाए trade कम करें तो holding के हिसाब से हमें यह portfolio यहां पे बनाना है which is what we have to think about कि holding के लिए best जो coins है या best categories of coins है वो कौन से यहां पे हो सकते हैं तो चले coin market gap पे चलते हैं बात करते हैं first coin की जो I think no matter what happens सब के portfolio में सबसे बड़ा holding है उसमें से होना चाहिए which is guys bitcoin bitcoin एक store of value है आप लोग पक गए होगे सुन-सुन के सब लोग bitcoin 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 करें but it is very very important especially बहुत सारे लोग बोलते हैं हमें बहुत जल्दी पैसा बनाना है bitcoin कितना देगा 2x 3x नहीं bitcoin के जो targets आ रहे हैं वो 10x plus हैं for the long term अब बात आती है कि अगर bitcoin के हिसाब से हम सोचे तो हमें शायद short to medium term returns कम मिले but bitcoin आपके portfolio को comparatively stable रखता है crypto में नमबर दो bitcoin आपके portfolio को एक strength देता है and bitcoin is a store of value अगर अपन fiat currency देखें और जो inflation का rate है वो देखें यहाँ पर bitcoin becomes very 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 important कि वो किसी भी investment portfolio में यहाँ पर होना चाहिए now what I am considering automatic is आपने stocks, mutual funds, अपना retirement fund वो सब already fix कर लिया है, सोच लिया है and वहाँ पर भी आप invest कर रहे हो आपका अगर portfolio सबसे ज़ादा crypto में है या सिर्फ crypto में है वो थोड़ा ज़ादा risky है आपके लिए no matter what your age तो bitcoin should be the max इसको आप 30 से 40% आपके portfolio का आप bitcoin को यहाँ पर दे सकते हो नंबर दो का इस बात करते हैं world computer की जो है कि ethereum जिसकी current market cap 400 billion dollars के यहाँ पर है, बहुत चारे लोग बोलते हैं यह है ethereum killer, solana है ethereum killer मैंने भी वीडियो बनाया क्या solana ethereum killer बन सकता है बन मेरा point हमेशा से यही रहा है ethereum killer बनना इतना असान नहीं है आपन सिरफ market cap अगर देखें तो यह 400 billion पे है solana की अगर मैं layer 1 की बात करूँ 40 billion पे है 10x का difference है, luna 10x का difference है, bnb comparatively come 6x cash pass का difference आप यहां पे पकड़ सकते हो almost, cardano 10x से जादा का difference है, avalanche कुछ हब ही, मतलब 20 गुना almost का फरक पड़ता है यहां पे तो ethereum killer बनना इतना असान नहीं है, पहली बात market cap दूसरी बात, ethereum का अगर आप ecosystem देखो, ethereum के उपर बने हुए जो coin होगा, जो सिरफ market cap से ethereum से उपर आजाएगा ना, उसमें problem का कि वो सिरफ market cap से उपर आ रहा है क्या वो adoption, क्या वो metaverse क्या वो use case size से ethereum को cross कर पा रहे हैं now ethereum के पास एक obvious problem है which is very very high gas fee and slow transaction times each two point उसको कुछ हद तक address करेगा layer two solutions like polygon उसको काफी हद तक address करते हैं but with all of that ethereum स्टिल सबसे बड़ा ecosystem अगर माना जाए आता है programmable ecosystem बोल चकते हो crypto में है most probably काफी लंबे time तक आने वाले time तक रहेगा ethereum को kill करना इतना आसान नहीं है वो videos बनाना मैं आपको बता सकता हो बहुत आसान है, तो 30 to 40% के आसपास आप ethereum sorry bitcoin रखे, 30 to 40% के आसपास जो है आप ethereum रखे, in my case यहाँ पर ऐसा suggestion अगर आप लेना चाहो, तो मेरे हिसाब से 70% 35-35 कर लो या 40-30 कर लो bitcoin ethereum, 30% आप जो है, उसमें हम alt coins और stable coins की बात करेंगे next बात करते हैं guys, सबसे important chunk की, वो है 10% minimum 10% alt coins my bad, minimum 10% stable coins, क्यों क्योंकि alt coins जो हैं, वो बहुत जादा volatile होते हैं, market crypto की बहुत ही जादा volatile है, अगर आपके पास stable coins है या रूपया पड़ा है आपके exchange में या आपके wallet में, that is going to give you a chance to buy on huge dumps, आपको पता ही है crypto की market में, जो है, वो dumps बहुत regularly आते हैं, and crypto की market में, जो है, whale manipulation भी होता है, dumps regularly आते हैं, pumps regularly आते हैं, अगर market में volume कम हो जैसा की bearish phases में होता है तो कोई भी एक positive news या कोई भी एक negative news market को काफी जादा हिला देती है, आज ही कि अगर मैं आपको बात करूँ यहाँ पर, तो मैं XRP अभी सर्च करा है, आप यह देखो, bitcoin 3% down है, अगर मैं day में ही down का आपको दिखा हूँ, thor chain 13%, rune 13% down है away 9% down है axi almost 9% down है bat 9%, stacks almost 8%, right 8.5%, phantom 8% तो यहाँ पर आप देखो, 8-8 से 10-10% तो altcoins down है, bitcoin ही 3% down है, and I think ethereum almost 5% down चल रहा है तो यह volatility जो होती है इसमें हमें थोड़ा सा buying opportunity कभी-कभी मिल जाती है, depending on हम कौन से phase में, मैं यह नहीं कहा रहा हूँ, आज buying opportunity है वो आपको देखना पड़ेगा, कि आपके लिए आज buying opportunity है, या नहीं है अगर आप buy the dip वाले हो, अगर इसे बहुत सारी लोग बोलते है, वाल्ड में deposit नहीं है किसी और exchange में, जिसमें deposit चल रहा है वहाँ से उठाओ, वहाँ पे लो और वाल्ड में भिजदो, क्योंकि वाल्ड में पड़े-पड़े आपके wallet में जो coins हैं, उनको interest मिलता रहेगा राइट, so stable coins पे interest है वाल्ड जो है channel partner भी है तो वो of course मुझे भी बहुत easy होता है कि यार मैं platform use करता हूँ, वो channel partner है तो मैं बहुत openly जो है, इसको push भी कर सकता हूँ कि yes, I think ये platform अच्छा है, I think team अच्छी है definitely आपको वाल्ड यहाँ पे consider करना चाहिए जो लोगों comment है, doubts है आपको world पे issue आ रहा है, यार अपना जो ticket ID है ना वो नीचे छोड़ दो, मेरा team के साथ touch में होने का फाइदा उठाओ ठीक है, मेरा channel partner world है, इसका फाइदा उठाओ आप लोग आपके जो tickets अठके हुए है जिनका response नहीं आ रहा है, ticket ID छोड़ो मैं वहाँ पे team तक पहुचाने की पूरी कोशिश करूँगा थाकि आप लोगों के ticket जो है, comparatively जल्दी resolve हो जाए यह मैं best आपके लिए कर सकता हूँ कि like this is I think, जो help आपको चाहिए वो यही दे सकता हूँ moving on guys, अगर अपन पकने 35% 35% पकड़ लो Bitcoin Ethereum, 10% पकड़ लो Alts, बच गया आपने बस 20% 20% में मेरे हिसाब से कम से कम कम से कम आपके पास 5 altcoins होने चाहिए, कम से कम 5 altcoins in my opinion अब वो 5 altcoins कौन-कौन से हो सकते हैं, वो आपको यहाँ पर देखना है, अगर आप उसको 20 को 6 में डिवाइड करना चाहो, you can do that as well तो 3.5% approximately बच जाएगा, अगर आप बहुत ही जादा risk लेना चाहते हो, तो altcoins को 20% की जगा 30% कर दो और bitcoin ethereum में से 5-5% आप हटा सकते हो, but this will make your portfolio काफी जादा volatile, आपका downside 30% का हो जाएगा यहाँ पर, altcoins के अगर बात करें गाईज, यहाँ पर layer 1s बहुत ही अच्छे-च्छे available हैं, which you should explore, I think Binance में बहुत ही जादा potential है, Binance जो है regulatory authorities के साथ भी काफी progressively काम करता है, and अगर हम वैसे देखें, Binance का market cap right next from the next layer 1 solution, which is Solana, जो काफी centralized है by the way, यह अगर हम थोड़ा से decentralization की तरफ भी जाएं, तो luna पकड़ो, 41 billion के बाद, Binance 73 billion आता है, this is 1.75 times, almost 2 गुना यहां पर Binance बड़ा है next layer 1 platform से, so it is going to be very difficult, और Binance का भी ecosystem guys, जैसा मैं Ethereum के case में आपको बता रहा था, Binance का भी ecosystem वैसा है, तो बड़े dumps में, I don't think Binance क्यो ना accumulate किया जाए, I think it is a very very important altcoin, दूसरा, अब जो मैं आपको बोल रहा हूँ कि 5-6 coins आपको देखने हैं, वो आप layer 1s और layer 2s का combination आप यहां पर देख सकते हो, जिसमें layer 1s are going to be very important, especially medium to long term जो है, वो layer 1 जादा important क्यों आएंगे, क्योंकि layer 1 जो है, वो एक base layer यहां पर बना देते हैं, प्रोटोकॉल्स के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए, लोगों के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए, whatever you want to say, layer 1s usually end up creating a big ecosystem, तो जिसमें आजाता है, Solana, Binance, Solana, Terra, Cardano, Avalanche, Polkadot, layer 2, Polygon, ठीक है, अब इसमें बहुत सारे लोग मुझे पूछते है, Litecoin, Cosmos, यह सारे अच्छे हैं, Chainlink I think is very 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 important, maximum जो coins आप Chainlink का ecosystem देख लो, almost हर प्रोटोकॉल पर Chainlink अटका हुआ है, as in अटका हुआ है, as in partnered है उनके साथ, उनका data feed जो है Chainlink के थ्रू आता है, तो काफी जादा important हो जादा Chainlink, I think FTX token has a lot of potential as well, Algorand is great as well, WeChain, हला कि अच्छा है, बट WeChain को कुछ issues यहाँ पर हो सकते हैं, BitBoy ने भी recently mentioned किया था, I think I partly agree, क्योंकि वो थोड़ा anti-China movement जो चल रहा है यहाँ पर, उसकी वैसे WeChain को थोड़ा growth में issue हो सकता है, बट WeChain कोई अच्छा है, मैंने भी fundamental analysis बनाया, supply chain में काफी अच्छा मुझे project यह लगता है, the only problem is, जो anti-China sentiment यहाँ पर चल रहा है, Metaverse को भी आप यहाँ पर divide कर सकते हो, तो for example, जो मैं आपको बोल रहा था कि आप altcoins में 30% कर सकते हो, तो वो जो बचा वो 10% you can go for Metaverse, तो Metaverse and gaming जो है आने वारे डाइम में वो ज़्यादा अच्छा कर सकता है मेरे हिसाब से, as compared to layer 2s also, क्यों? क्योंकि पहली बात तो of course मुझे यह सारे बहुत ही depth में देखने को मिलते हैं, क्योंकि मेरा काम जो है Metaverse and gaming वाली side पे है, ठीक है, मेरा official full time job जो है वो इधर है, तो I get to see all of these protocols, और इसमें मुझे एक चीज़ समझ मैं है कि यह जो overall यह जो हमारे protocols हैं, जो Metaverse and gaming side पे हैं, यह comparatively अच्छा क्यों करेंगे? यह comparatively अच्छा इसले करेंगे guys, क्योंकि यहाँ पे बात ऐसा आता है कि इन में comparative growth अगर हम देखें in terms of user base तो वो better होता है, और कैसे better होता है वो मैं आपको बताता हूँ, तो ऐसे protocols में जब market down होती है, तो यह protocols are used as income sources by a lot of people, और जब market up होती है, तब यह protocols के अंदर का NFT ecosystem है काफी जादा boom करता है, यूज होता है, तो metaverse और gaming एक ऐसा category है, जो bull run हो या bear run हो, वहाँ पे उसका use case comparatively अच्छे से बना रहता है, इसलिए आप notice करोगे, bear phase में भी gaming projects बहुत अच्छा कर रहे थे, and that is the point, क्योंकि उनका जो coin है, वो regularly circulation में रहता है, तो जिस coin की economy जो है, वो circulating होगी, रुकेगी नहीं, वो better करेगा usually, and this also by the way applies to actual real, जो stock market वाले businesses है, right, web 2 businesses है, जो real world में already काफी सारे application लेकर आए, वहाँ पे भी apply होता है, similar thing, जहाँ पे economy circular होती है, या खुद ही move करती है, circulating होती है rather, वो better करती है businesses, and same thing यहाँ पे जो है, virtual projects वाली साइड पे, gaming वाली साइड पे भी apply होता है, तो यह angles आपको कुछ explore करने है, अपने portfolio की planning के time पे, so once again to summarize guys, bitcoin ethereum बड़ा चंक, 60 से 70% bitcoin ethereum, minimum से minimum 10% और अपना stable coins, 10 की जगा 20% भी आप उसको कर सकते हो, minimum से minimum 10%, आपके पास यहाँ पे stable coins होने चाहिए, क्योंकि आपको dumb buys का बहुत जादा यहाँ पे, chance मिलेगा और फाइदा होगा, बचा हुआ पार्ट है, उसको metaverse, layer 1 का एक बड़ा chunk, और layer 2 का चोटा chunk, metaverse slash gaming, layer 1 का बड़ा chunk, layer 2 का चोटा chunk, layer 2 जैसे की, for example, polygon, या फिर, एक ecosystem के अंदर, आने वाले projects, right, तो cosmos के अंदर, के कौन से projects हैं, solana के अंदर के कौन से projects हैं, right, वो वाला angle आप यहाँ पे, explore कर सकते हो, finance के अंदर के कौन से projects है, right, वो angle आप explore कर सकते हो, and lastly, बचा हुआ पार्ट, छोटा वाला पार्ट, metaverse और gaming, definitely यहाँ पे होना चाहिए, इसमें एक चीज़, बहुत सारे लोग बोलते हैं, यह अगर metaverse और gaming का, इतना बड़ा chance है, 10x होने का chance है, यह वगरा वगरा वगरा, तो मैं मेरा पूरा portfolio, उसमें क्यों न डाल दो, guarantees कोई नहीं है, अगर आप metaverse में, छोटा सा पाट डालते हो, मानलो आपने, एक लाग का portfolio, उसमें 10,000 ही metaverse में डाला, और यह 10x हो गया, तो आपका portfolio जो है, डबल हो जाएगा, पर अगर यह 0 हो गया, तो आपका portfolio सिरफ 10% से कम होगा, तो आपका downside 10% है, आपका upside, पूरे portfolio की बात कर रहा हूँ, upside is 100%, तो 100% to 10% better है, या फिर 500% to 50% better है, वो भी आपको देखना है यहाँ पे, कि आपकी risk appetite, आपकी पाचन शक्ती कितनी, आप हाजमोला कितनी खाते हो, और जो है, of course, कायम चूरन कितना खाते हो, उस पे depend करेगा, तो यह है portfolio बनाने का, एक बहुती simple, सीधा साथा तरीका, in my opinion, for the next 2-3 years, जिस पे आप focus कर सकते हो, जो यह portfolio जो है guys, यह hodlers वाला portfolio, in my opinion, यह portfolio traders वाला scene नहीं है, इसमें, अभी high पे sell कर दिया वाला scene नहीं है, this is long term portfolio, था कि आप maximum profit derive कर सको, and maximum profit पर जब आपको tax देना पड़े, तो ऐसा ना हो कि कुछ बचा ही नहीं है, आत्में, तो वो वाला angle भी आपका, यहाँ पे solve हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों गा, यह question भी था, क्यार मैं तो बनाए हजार रूपया, उस पे मैं अब tax दे दूँगा, इतना सारा 30% तो मैं करूँगा क्या, तो हजार की जगा अपन लाख रूपया बनाए, उस पे 30,000 का जो tax दे, 70,000 जेब में आएगा, आप भी खुश, सरकार भी अभी के लिए खुश, hopefully, यह जो हम चीजे कर रहे हैं, जो tweets कर रहे हैं, जो सरकार तक अपनी बात, लोगों की बात पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी बात पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं, उसका कुछ एक positive, जो scenario है, निकल कर आए, जो सरकार है, वो यहाँ पर देखे, कि यार, tax might not be the best, इतना high tax, rather, might not be the best thing to do, तो यह अपना कोशिश जो है, वो तो चालू रहे गाए, बाकी आप लोगों को और जो updates चाहिए, या कुछ questions है, उसको नीचे जरूर comment में छोड़े, and वाल्ड चेक आउट करना मत भूले, अगर आप medium to long term portfolio hold करने वाले है, as I always say guys, वाल्ड is a channel partner, मैं आप लोगों मिलूँगा अगले वीडियो में, लाइक बढ़े मोगों का जरूर मारे, and subscribe करना मत भूले, मैं आप लोगों को मिलता हूँ next time guys, तब तक के रहें, बाई,